Good morning everybody, myself Komal Sahni, senior lecturer CDDM, Government Women's Polytechnic College AJMER. आज का मेरा टॉपिक है clothing needs and buying guides के अंतर्गत हम आज शर्ट की anatomy and types of gents shirts के बारे में जानेंगे। जब भी हम कोई भी परिधान खरीदते हैं हमारी आवश्यकता के अनुसार, तो हमें उस उस परिधान के बारे में संपूर्ण जानकारी होनी अति आवश्यक है। जैसे कि एनाटमी से शब्द का अर्थ है कि शर्ट के विभिन्न हिस्सों से जिनसे वो निर्माण होके उसको नाम दिया गया है, उनके प्रत्येक हिस्से के बारे में जानकारी प्राप्त करना। तो आज हम सबसे पहले एनाटमी ऑफ जेंट्स शर्ट पढ़ेंगे। शर्ट, आप यहाँ पे एक पिक्चर देख सकते हैं कि इसमें सारे शर्ट के पार्ट्स को हमने डिस्प्ले किया गया है। अब आप देख सकते हैं कि सबसे पहले हमने लिया है शर्ट कॉलर। शर्ट कॉलर जो है ये it's a type of a rolled collar है, ये उस कैटेगरी में लाया जाता है and it's a third type of a basic collar. ये टू पीस होता है जनरली, और जिसमें कॉलर बैंड होता है और शर्ट कॉलर होता है, मतलब ऊपर कॉलर होता है और नीचे कॉलर बैंड होता है। कॉलर बैंड जो होता है उसके ऊपर रोल होके शर्ट कॉलर रिसाइड करता है या उस पर ठहरता है। यहाँ पे आके ये रोल लाइन इसकी तैयार होती है। आप कॉलर बैंड को देख नहीं सकते हैं क्योंकि कॉलर बैंड जो है वो इसको एक स्टैंडिंग पोजीशन देता है। तो आप ये देख सकते हैं, और ये है हमारा शर्ट कॉलर। इस तरह से इन दो कॉलर के कॉम्बिनेशन से हमारा शर्ट कॉलर निर्मित किया जाता है। ये टू पीस भी हो सकता है, ये वन पीस जिसे हम इनबिल्ट कॉलर भी बोल सकते हैं, और ये समटाइम्स ये डिटैचेबल कॉलर्स भी होते हैं। इनको आप रिमूव कर सकते हैं और इनको बाद में अटैच कर सकते हैं, और एक ही शर्ट के साथ तीन या चार कॉलर्स उपलब्ध होते हैं। अब इसका मुख्य हिस्सा है द फ्रंट पार्ट है जो कि दो हिस्सों में कटे होते हैं, फ्रंट पार्ट और left side and right side. फिर फिर है लेफ्ट हैंड साइड पे ये पैच पॉकेट होती है। देखिए ये पैच पॉकेट है, ये हमेशा पॉइंटेड होगी और चेस्ट लाइन पे ही ये लगी हुई होती है। और ये इसका फोल्डिंग पार्ट है जो कि चौड़ा होता है, ये कभी भी नैरो नहीं होता है। अगर ये नैरो रखते हैं तो ये पॉकेट जो स्ट्रेट अलाइंड है ये बिल्कुल भी नहीं होगी और ये ड्रूप कर जाएगी। सो दैट इज़ वाई ये चेस्ट लाइन पे और ये ब्रॉड होना चाहिए, यानी इसकी जो हेम है वो टॉप हेम जो वो ब्रॉड होनी चाहिए।
Then comes a shirt sleeve. Now shirt sleeve जो है वो सेट इन स्लीव का ही एक वेरिएशन है। But why it is known as a shirt sleeve? Because it is used in gents shirt. That is why it is known as a shirt sleeve. Plus it is comprised of many parts. अब इसके जो कुछ हिस्से हैं जिनके द्वारा ही इसको शर्ट स्लीव कहा जाता है कि एक शर्ट स्लीव क्या होगा, उस वो सेटिन स्लीव ऊपर वाला भाग बिल्कुल सेटिन स्लीव की तरह है, बट शर्ट स्लीव में हमारा कफ होगा और हमारा स्लीव प्लैकेट भी होगा और प्लस इसमें प्लीट्स होंगी जो कि कफ के साथ अटैच्ड होती हैं फॉर द लूजनेस या फिर रूम के लिए। ठीक है, फिर हमारा आते हैं ये जो कफ है, कफ पार्ट। तो शर्ट स्लीव में हमारा नेक्स्ट पार्ट है कफ। ये कफ क्या होता है, थिक होता है, इंटरफेस्ड होता है और बहुत ही स्टिफ होता है, जो हमारे रिस्ट लेवल पे आके उसको कन्फाइंड कर देता है। और इसको हम फास्टन करने के लिए इसमें हॉरिजॉन्टल बटन होल होते हैं जो कि बटन कफ को फास्टन करने के लिए करते हैं। इसमें हॉरिजॉन्टल बटन होल होते हैं और स्यू थ्रू बटन होते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ स्लीव में नाइफ प्लीट होती हैं जिनकी मात्रा डबल होती है और जितनी लूजनेस हमें कफ के एरिया में चाहिए होती है उसी के अनुसार नाइफ प्लीट की जो मात्रा है उसको बढ़ाया या घटाया जा सकता है। ये दो दो भी हो सकती हैं, ये सिंगल भी हो सकती हैं, एक साइड इस साइड होती है हाफ ऑफ the कफ और एक दूसरी साइड पे लगी हुई होती है। तो ये दो भी हो सकती हैं और चार भी हो सकती हैं। फिर है कि जो हेमलाइन है वो शेप्ड होती है। ये जनरली it is मतलब अ, अ, हम इसको कहते हैं ट्रेडिशनली जो इसकी बॉटम लाइन या हेमलाइन है वो शेप्ड होती है और जो इसकी लेंथ होती है वो up to the hip length होती है और कई बार इससे लंबी भी हो सकती है या छोटी भी हो सकती है। जो हेम लाइन है वो बहुत ही जो उसको फिनिश किया जाता है, हेम फिनिश जो होती है वो नैरो हेम फिनिश से इसको फिनिश किया जाता है। फिर आता है हमारा कि ये हमारा प्लैकेट है। तो प्लैकेट है वो उस, उस प्लैकेट को कहते हैं हम front open placket. Front open placket में वर्टिकल बटन होल्स होते हैं और टू एंड हाफ के डिस्टेंस पे लगे होते हैं, टू एंड हाफ इंच के डिस्टेंस पे, और with buttons, sew through buttons और वर्टिकल बटन होल्स होते हैं इसमें। फिर हमारा आता है शर्ट स्लीव प्लैकेट तो है जो कि फॉर द ईज होता है और ये uh, लगभग सिक्स इंचेस लॉन्ग होता है और इसमें जो प्लैकेट uh, जब स्लीव पे लग जाता है तो उसको शर्ट स्लीव प्लैकेट कहा जाता है। ये टू पीस होता है।
जैसे कि हमारे कुर्तों में लगाई जाती है with extended band as well as उसके ऊपर एक ओवरलैपिंग बैंड और होता है। फिर हमारे हम जो कॉलर बैंड है उस पर एक बटन लगा होता है, वो भी स्यू थ्रू बटन ही होता है और बिल्कुल नीचे वाले जो फ्रंट ओपन के जो बटन्स होते हैं उसी के साथ अलाइंड होता है और ये हॉरिजॉन्टल बटन होल होता है, ये हॉरिजॉन्टल होता है बटन होल। बाकी सारे जो बटन होल्स होते हैं वो वर्टिकल होते हैं और जो टॉप वाला होता है वो हॉरिजॉन्टल बटन होल बटन होल होता है। और ये बटन होल्स जो होते हैं ये हैंडमेड या फिर मशीन मेड दोनों हो सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि ये हमारा फ्रंट पार्ट था। अब इसके और इसमें हमने पिछली क्लास में कैप हाइट भी पढ़ी थी, तो ये इसमें जो क्योंकि because it is a tailor made garment है तो इसकी जो कैप हाइट होगी वो रेगुलेशन वाली आएगी। तो रेगुलेशन इस इस सेट इन स्लीव में जो कैप हाइट है वो सबसे रेगुलेशन वाली सेट इन स्लीव है, जिसे हम क्लासिक कैप हाइट भी कहते हैं। अब ये शर्ट स्लीव का हमने फ्रंट पार्ट को डिस्क्राइब किया था, लेकिन बैक पार्ट में भी इसमें क्या होता है, एक इंसर्शन योक होता है जो बैक साइड में लगाया जाता है, जो कि one shoulder to the next shoulder तक होता है लंबा। इस शोल्डर के साथ हमारा बैक और फ्रंट जुड़ता है। अब आप इसको देख सकते हैं कि ये थोड़ा सा यहाँ पे विजिबल होता है और ये योक होता है इंसर्शन योक। इंसर्शन योक का मतलब होता है कि दो योक पीसेस के बीच में फ्रंट और बैक पार्ट को लगाया जाता है। तो एक साइड से नेक वाला जो पार्ट होता है वहाँ से फ्रंट पार्ट लग जाता है और जो लोअर पार्ट होता है योक का उससे हमारा बैक पार्ट लगाया जाता है। अब बैक पार्ट में प्लीट्स का भी प्रयोग किया जाता है, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ। देखिए, तो बैक पार्ट में क्या होता है, दो प्लीट्स का प्रयोग किया जा सकता है, ये योक है। और कई बार हम सेंटर में बॉक्स प्लीट भी ले सकते हैं, एक सिंगल भी ले सकते हैं और दो शोल्डर ब्लेड्स पे हम नाइफ प्लीट्स का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं ये बैक पार्ट है और ये इसका शर्ट कॉलर है और बैंड के ऊपर रोल करके शर्ट कॉलर को लाया जा सकता है। यहाँ पे आपके सारे इसके पार्ट्स बैक में भी आसानी से देख सकते हैं। और ये देखिए, ये जो प्लाकेट होता है, ये जो स्लीव का जो बैक पार्ट होता है ये उसमें आ, आता है, उसमें लगाया जाता है। जो प्लाकेट है वो शर्ट स्लीव के बैक पार्ट में लगाया जाता है, तो ओपनिंग जो है वो बैक पार्ट पे होती है। ठीक है, तो जब भी हम उसको फोल्ड करते हैं तो हमारा जो पार्ट है वो ओवरलैप करता है, यानी कि लेफ़्ट पार्ट हमारा ओवरलैप करता है, ये आप देख सकते हैं। अच्छा, ओपनिंग में हमें ये भी देखना पड़ता है कि हमारा राइट पार्ट नीचे रहेगा और लेफ़्ट पार्ट ऊपर रहेगा। तो लेफ़्ट पार्ट जो ऊपर है यानी उस पर बटन होल्स बने होते हैं, और जो हमारा राइट पार्ट जो नीचे की तरफ जाता है उस पर हमारे स्यू थ्रू बटन्स लगाए जाते हैं। शर्ट को जा हम लोग पैंट्स के साथ यानी फॉर्मल पैंट्स के साथ या फिर कैजुअल पैंट्स या ट्राउजर्स के साथ इसको पहनते हैं। So they are the combination of pant and shirt, shirt and pant combination में इसे पहना जाता है। ये दो प्रकार की होती हैं, casual shirts and dress shirts.